हाय एवरीवन, आज के वीडियो में हम करने वाले हैं कुछ बेसिक क्वेश्चंस ऑन पैटर्न्स। तो देखते हैं यार क्या होते हैं पैटर्न्स और हम कैसे इनके लिए कोड लिख रहे होंगे। यहाँ पे बेसिक for loops हम यूज़ कर रहे होंगे, तो अगर आप लोगों को वो समझ में आ गया तो आप ये सारे Pattern Questions कर पा रहे होंगे ईजिली। मूव करते हैं हमारे पहले Pattern Question पे। ये है हमारा रेक्टेंगल पैटर्न, जहाँ पे हमें कुछ रेक्टेंगल के फॉर्म में स्टार्स दे रखे हैं और ये हमें प्रिंट करना है। तो यहाँ पे आप देखिए जो हमारे कुछ रोज़ होंगे, राइट, और कुछ हमारे कॉलम्स होंगे। तो यहाँ पे हमारे फाइव रोज़ हैं और चार कॉलम्स हैं, ठीक है। तो सपोज़ मेरे को यहाँ पे रोज़ मैं यूज़र से ले रही हूँ और उसने मुझे दिया है कि भाई फाइव रोज़ आपको ऐसे बनाने हैं। तो यहाँ पे हर एक रो में चार स्टार्स हैं और मेरे पास फाइव बारी ये रोज़ है। तो मैं यहाँ पे एक फॉर लूप लगा सकती हूँ, ठीक है, कि for int I is equal to one, I is less than equal to जितने भी रोज़ यूज़र ने मेरे को दिया है आई प्लस प्लस। तो मेरा लूप चल रहा है ये from one to the number of rows that the user has given me. और इसके अंदर क्या कर दूंगी, चार बारी सी आउट स्टेटमेंट लिख दूंगी टू प्रिंट स्टार, ठीक है। तो हर रो में मेरे पास चार स्टार आ जाएंगे और वो लिखने के बाद मैं एंड में कर दूंगी endl to add a line break. अब यार यहाँ पे हमने मान लिया कि हर एक रो में हमें चार जो है स्टार्स मिल रहे हैं, बट हो सकता है कि हमें कॉलम्स भी यूज़र से ही मिल रहे हो, राइट। तो सपोज़ इस एग्जांपल में यूज़र ने हमें कॉलम्स दिए हैं फोर, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे यार, अब यहाँ पे हमें नहीं पता कि हमें कितनी बार सी आउट स्टेटमेंट लिखनी है, राइट। वो तो हम यूज़र से ले रहे हैं कि कितनी बार लिखनी है। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम इस फॉर लूप के अंदर जो हमने रोज़ के लिए लगाया इसके अंदर एक और फॉर लूप लगा देंगे। इससे हमारा रेपिटेटिव काम भी ख़त्म हो जाएगा, है ना। तो उसमें हम अब फॉर लूप लगा देंगे that will move from one to the number of columns that the user has given me, ठीक है। तो अब इसको करते हैं कोड। यहाँ पे सबसे पहले मैं दो वेरिएबल बना लूँगी जो मैंने यूज़र से इनपुट लेने हैं, रो और कॉलम, ठीक है। तो ये मैंने यूज़र से इनपुट ले लिया यहाँ पे। अब मेरा फॉर लूप लगेगा जो कि चलेगा one to less than equal to जो रो मेरे को यूज़र ने दी है। अब इसके अंदर मेरे को एक और फॉर लूप लगाना है, ठीक है, जो चलेगा one to less than equal to जो the number of columns that the user has given to me. अब इसके अंदर मैं यहाँ पे प्रिंट कर रही हूँगी अपना स्टार, ठीक है, नॉट एट स्टार, राइट। और यहाँ पे अब ये भी होना चाहिए कि हर एक रो जब ख़त्म हो जाए उसके बाद हम नेक्स्ट लाइन में आ जाए, है ना, क्योंकि अभी जो हमने कोड लिखा उसमें पता क्या होगा कि एक ही लाइन में मेरे स्टार्स प्रिंट होते रहेंगे, तो मेरा जो रेक्टेंगल है वो फॉर्म नहीं हो रहा। तो उसके लिए मेरे को जैसे कि यहाँ पे ये एक रो के लिए कोड है, तो ये चलने के बाद मेरे को एक लाइन ब्रेक ऐड करनी पड़ेगी। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट रो पे जाएंगे, फिर उस रो में दोबारा ये वाला लूप चलेगा, ठीक है, जो कॉलम टाइम्स, जो कॉलम यूज़र ने हमें दे रखा है उतने टाइम्स ये वाला लूप चलेगा और फिर से लाइन ब्रेक हमारी आएगी। उसके बाद हम अगेन नेक्स्ट रो में जाएंगे, फिर उसमें दोबारा ये लूप चलेगा एंड सो ऑन। तो ये चीज़ हो रही होगी पूरी जितना नंबर ऑफ रोज़ हमने यूज़र से लिए हैं, ठीक है। तो इसको अब हम करके देखते हैं एक बारी रन कि if you getting the answer. तो अब इसको एक बारी हम करके देखते हैं रन ताकि हमें पता चले कि हमारा पैटर्न जो है वो हमें मिल रहा है या नहीं। तो सपोज़ मैंने यहाँ पर उसको रोज़ दिए हैं फाइव और कॉलम्स दिए हैं फोर, तो यार आ गया मेरे पास मेरा रेक्टेंगल पैटर्न, है ना। अब मैं इसको कुछ भी यहाँ पे दे सकती हूँ रोज़ और कॉलम्स, तो उस हिसाब से मेरा पैटर्न जो है वो बन के आ जाएगा। जैसे सपोज़ मैंने यहाँ पे दिया उसको three rows and six seven columns, ठीक है, तो उस हिसाब से मेरा रेक्टेंगल पैटर्न यहाँ पे बन गया है। तो ये बहुत ईजी था। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यार मेरा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हॉलो रेक्टेंगल पैटर्न, ठीक है। तो यहाँ पे ये रेक्टेंगल तो है लास्ट क्वेश्चन की तरह, लेकिन ये हॉलो है। तो यहाँ पे बीच में यार ये खाली नहीं है, ये यहाँ पे एक्चुअली स्पेस जो है हमें प्रिंट करनी पड़ेगी, तभी ये जो दो स्टार्स हैं एट the ends ये सेपरेटेड होंगे। अगर हम स्पेस नहीं ऐड करेंगे तो ये एक दूसरे के बाद एग्जैक्टली प्रिंट हो जाएंगे और हमें ये हॉलो रेक्टेंगल नहीं मिल रहा होगा। तो अब यार इसको करने के लिए सबसे पहले नोटिस कीजिए कि हम कहाँ कहाँ पे हमारे स्टार्स आ रहे हैं। एक तो यार आ रहे हैं हमारे फर्स्ट रो में, ठीक है, यहाँ पे पूरे स्टार्स ही स्टार्स हैं, और लास्ट रो में, लास्ट रो में भी स्टार्स ही स्टार्स है, कोई स्पेस है ही नहीं। अब जो बीच की रोज़ हैं उसमें फर्स्ट पोजीशन पे आ रहा है एक स्टार, फिर कुछ हमारे पास स्पेस है एंड then last column में स्टार है, ठीक है। तो जो बीच वाले हमारे पास रोज़ हैं उनमें सब में सेम चीज़ फॉलो हो रही है। तो यार यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि अगर मेरी फर्स्ट कॉलम है, ठीक है, या फिर लास्ट कॉलम है, तो वहाँ पे मैं अपना स्टार प्रिंट कर रही हूँ और बीच में मैं स्पेसेस प्रिंट कर रही हूँ। तो यहाँ पे जो ये मैंने दिखा रखा है आपको एग्जाम्पल, यहाँ पे हमें रोज़ दे रखा होगा कि अच्छा फाइव है और कॉलम्स फोर दे रखा होगा। तो जब भी मेरा जो मैं आइटरेटर यूज़ कर रही होंगी, ठीक है, चेक करने के लिए, तो जब भी वो वन होगा और वो फाइव होगा तो वहाँ पे मैं स्टार लगा दूँगी, और जब भी जो कॉलम वाला इटरेटर है वो वन के इक्वल होगा या फिर फोर के इक्वल होगा तो तब मैं वहाँ पे स्टार लगा दूँगी, और बाकी जो भी पोजीशंस हैं वहाँ पे मैं स्पेस ऐड कर रही होंगी, ठीक है। तो अब इसको कोड करते हैं। सबसे पहले दो वेरिएबल बना लेंगे, row and column, and user से इनको इनपुट ले लेंगे, ठीक है। इसके बाद हमारे पास लूप लगेगा, एक तो रो के लिए लगेगा, पहला जो बाहर वाला हमारा लूप होगा ये चल रहा होगा वन टू लेकर जो भी रो हमें यूज़र से मिली है, और इसके अंदर एक हमारा लूप होगा जो कि चल रहा होगा j is equal to one to j is less than equal to column.
ठीक है, तो अब रोज़ और कॉलम्स के लिए हमने लूप लिख दिए हैं। अब हमें क्या चेक करना है यार, यहाँ पे हमें चेक करना पड़ रहा होगा कि अगर मेरा आई जो है, जो कि रोज़ को ट्रैवर्स कर रहा है, वो वन है या फिर मेरा आई रो के इक्वल है। रो मतलब जो लास्ट रो हो गई वो, है ना। तो उस केस में आप प्रिंट कर दो एक स्टार, ठीक है। और अगर एल्स if लगा सकती हूँ मैं यहाँ पे कि मेरा जो जे है वो इक्वल टू वन है एंड और sorry J equal to column है, तो इन दोनों केसेस में भी हम स्टार ही लगा रहे होंगे, राइट। और अगर इनमें से कुछ भी नहीं होता तो उस केस में हम क्या कर रहे होंगे प्रिंट, उस केस में हम स्पेस प्रिंट कर रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम इन दोनों कंडीशंस को वो भी कर सकते हैं, क्लब भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ यहीं पे कि अगर j इक्वल टू वन या फिर कॉलम के इक्वल हुआ तो हम अपना स्टार दे रहे होंगे, ठीक है। और एक रो जब हमारा ख़त्म हो जाएगा उसके बाद हम ऐड कर देंगे लाइन ब्रेक। तो इसको करते हैं अब रन। तो मैंने यहाँ पे सपोज रोज दिए हैं अपने फोर, फाइव एंड कॉलम्स फोर। तो ये मेरे पास आ गया hollow rectangle. This is what we were going for, right. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं अब। इस क्वेश्चन में हमें प्रिंट करना है इन्वर्टेड हाफ पिरामिड। तो यहाँ पे हमें रोज़ और कॉलम्स नहीं दे रखा होगा, यहाँ पे हमें सिर्फ एक एन दे रखा होगा और उस हिसाब से हमें ये पैटर्न बनाना। तो इस एग्जाम्पल में हमें n is equal to five दे रखा है। तो अब हमें मैच करना है कि यार ये पैटर्न जब हमें n is equal to five दे रखा है तो उससे हम कैसे बना रहे होंगे। यहाँ पे आप सबसे पहले नोटिस कीजिए कि जो हमारी फर्स्ट रो है उसमें हमारे पास फाइव स्टार्स हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट रो में फोर है, then three, then two, then one. मतलब कि मैं बोल सकती हूँ कि जो भी मेरे को एन दे रखा होगा उतने स्टार्स मैं फर्स्ट रो में प्रिंट कर रही होंगी, ठीक है। और फिर मैं नीचे आते हुए एक एक स्टार कम करती रहूँगी। तो अगर मैं बोलूँ यहाँ पे कि ये जो है मेरी फिफ्थ रो है, ये fourth, then third, then second, then first, then जो मेरा रो नंबर है उतने ही स्टार्स मैं उस रो में प्रिंट कर रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास दो लूप लगेंगे, ठीक है। एक लूप तो होगा जो हमारे रोज ट्रैवर्स करेगा जो कि होगा एन टू वन, और एक लूप होगा जो हर एक रो में उतने नंबर ऑफ स्टार्स जो इक्वल होंगे उस रो नंबर के उतने नंबर ऑफ स्टार्स प्रिंट कर रहा होगा, ठीक है। तो इसको अब कोड करते हैं। यहाँ पे हम यूज़र से सिर्फ एक एन ले रहे होंगे एज इनपुट, और हमारा जो लूप चलेगा बाहर वाला जो रोज़ के लिए होगा वो चलेगा फ्रॉम एन जब तक आई मोर देन इक्वल है वन के। यहाँ पे आई प्लस प्लस की जगह आई माइनस माइनस हो रहा होगा क्योंकि हम कम करते जा रहे हैं अपनी आई की वैल्यू, राइट।
और जो इसके अंदर जे वाला लूप चलेगा वो चलेगा यार one to less than equal to I. तो आई है मेरा वो वाला रो नंबर और उस रो नंबर के इक्वल मैं स्टार्स प्रिंट कर रही होंगी। तो उसके लिए मैं अपनी सी आउट स्टेटमेंट लिख दूंगी और हर एक रो का काम जब हो जाएगा तो उसके बाद मेरे को ऐड करनी है एक लाइन ब्रेक। तो इसको करते हैं प्रिंट। तो अगर मैं यहाँ पे इनपुट दे रही हूँ फाइव तो ये मेरे पास पैटर्न आ रहा है उस हिसाब से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं यार। इस क्वेश्चन में हमें प्रिंट करना है हाफ पिरामिड आफ्टर 180 डिग्री रोटेशन। तो यार ये पैटर्न मेरे को n is equal to five के लिए दे रखा है। अब यहाँ पे आप नोटिस कीजिए कि मेरे पहले जो रो है उसमें वन स्टार है, then two, then three, then four and then five. लेकिन क्या ये सारे लेफ्ट की तरफ हैं? मतलब जब हम प्रिंट करेंगे, जब हम कोड करेंगे तो यार हमारा कोड तो लेफ्ट की तरफ प्रिंट करेगा ना, तो ये लास्ट में प्रिंट हो रहा है, मतलब कि यहाँ पे हमें पहले कुछ स्पेस ऐड करनी पड़ रही होगी, ठीक है। तो अगर मैं स्पेस देखूँ कि कितनी स्पेस मुझे ऐड करनी है, तो फर्स्ट रो में मेरी फोर स्पेसेस हैं, then three space, then two space and then one and then finally zero. तो यार मेरे को पहले हर रो में कुछ स्पेस ऐड करनी पड़ेगी और फिर मेरे स्टार्स ऐड हो रहे होंगे। तो सबसे पहले अगर मैं रोज़ का देखूं कि कितने रोज़ हैं, तो वो हमारा यहाँ पे एविडेंट है कि हमारे फाइव रोज़ हैं और n is equal to five है, तो जो भी एन होगा उतने हमारे रोज़ का जो लूप है वो चल रहा होगा उतनी बार, ठीक है। अब हर एक रो में हमें ध्यान रखना है कि कहाँ तक हम स्पेस ऐड कर रहे हैं और फिर कहाँ हम स्टार ऐड कर रहे हैं। अगर मैं फर्स्ट रो में देखूँ यार, तो यहाँ पे फोर तक मेरी स्पेसेस ऐड हो रही हैं और फिर लास्ट मतलब n is equal to five तक मेरा स्टार ऐड हो रहा है। सिमिलरली सेकेंड रो में मेरी थ्री तक जो है स्पेस ऐड हो रही है, उसके बाद एंड तक फाइव तक मेरे स्टार्स ऐड हो रहे हैं। थर्ड में मेरे टू स्पेस ऐड हो रहे हैं, देन फाइव तक स्टार्स। तो अब ये तो मुझे पता है कि जो स्टार्स हैं वो फाइव तक ऐड हो रहे हैं, लेकिन स्पेस कहाँ तक ऐड हो रही है वो चेंज कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट रो में जैसे स्पेस ऐड हो रही है फोर तक, देन यहाँ पे थ्री तक, देन टू तक, देन वन तक और यहाँ पे ज़ीरो तक। तो यहाँ पे अगर फोर तक है एडेड स्पेस, तो अब यार इस फोर को मैं कैसे लिख सकती हूँ एन और जो ये रो नंबर है उसके टर्म्स में। मैं लिख सकती हूँ कि यार जो एन माइनस मेरा रो नंबर है वहाँ तक मैं अपने स्पेसेस ऐड कर रही हूँ, राइट। तो यहाँ पे एन इज माइनस वन हुआ फोर, तो मैंने फोर तक ऐड किया। अब सेकेंड रो में मेरा जो रो नंबर है वो है टू, तो एन माइनस टू थ्री, तो मैं थ्री स्पेसेस ऐड कर रही हूँ। सिमिलरली थर्ड रो में मेरा जो रो नंबर है वो हो गया थ्री, तो एन फाइव माइनस थ्री टू, तो मैंने यहाँ पे टू स्पेसेस ऐड कर दिए, राइट। तो वहाँ तक एन माइनस जो भी रो नंबर है वहाँ तक मैं कुछ स्पेस ऐड करूँगी और उसके बाद एन तक मैं ऐड कर रही होंगी अपने स्टार्स। तो अब इसको करते हैं कोड। यहाँ पे सबसे पहले हमें यूज़र से एक एन इंटीजर लेना पड़ रहा होगा। उसके बाद हमारा रोज़ के लिए यहाँ पे एक लूप जो है वो चल रहा होगा एन तक, और इस लूप के अंदर हम एक दूसरा लूप लगा रहे होंगे जो कि चल रहा होगा j is equal to one to j is less than equal to n तक, ठीक है, क्योंकि हर रो में मेरा एन तक कुछ ना कुछ प्रिंट हो रहा है, चाहे वो स्पेस है या फिर स्टार है। तो कहाँ तक मेरा स्पेस है, अगर मैं बोल सकती हूँ कि मेरा जो जे है वो लेस देन है n minus row number, row number कौन सा है आई, तो उस केस में मैं प्रिंट कर रही हूँगी सम स्पेस, और मेरा एल्स केस में आ जाएगा कि आप प्रिंट कर दो स्टार। अब यहाँ पे j is less than equal to आएगा, राइट, क्योंकि फोर तक हम हमारे फर्स्ट रो में हम प्रिंट कर रहे थे स्पेस, और हर एक रो ख़त्म होने के बाद हमारा लाइन ब्रेक आ जाएगा। तो अब इसको अगर हम रन करके देखें और मैंने यहाँ पे इनपुट दिया फाइव, तो ये है मेरे पास जो मेरा पैटर्न आ रहा है, यही हमें चाहिए था, है ना। एंड यहाँ पे we can add space with the star and with the space, ताकि वो हमें अच्छे से विजुअलाइज हो हमारा पैटर्न। तो यहाँ पे अगर मैंने इनपुट दिया फाइव तो मेरे पास ये पैटर्न आ रहा है, ठीक है, यही पैटर्न हमें चाहिए था, तो वो हमारे पास आ गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Our next question is the half pyramid using numbers. तो यार इस पैटर्न में हमें स्टार से हम नंबर्स पे आ गए हैं। सबसे पहले यार रोज़ देखते हैं कि हमारे रोज़ कितने हैं। यहाँ पे, यहाँ पे रोज़ है फाइव और हमें एन भी फाइव ही दे रखा है, तो जो भी मेरे को एन दे रखा होगा उतनी मेरी रोज़ होंगी। तो मैं लिख सकती हूँ कि जो मेरा रोज़ वाला लूप चलेगा वो चलेगा फ्रॉम वन टू एन। अब आती है बात कॉलम्स पे, ठीक है। तो फर्स्ट रो में मेरा वन कॉलम है, देन सेकंड रो में दो कॉलम है, देन थर्ड रो में तीन कॉलम है, देन फोर्थ में फोर, देन फाइव में फाइव। अब मैं इसको रोज़ से कैसे मैं मैप कर सकती हूँ, तो मैं बोल सकती हूँ कि अगर मेरे को कॉलम्स का लूप चलाना है तो वो चल रहा होगा वन टू जो भी मेरा रो नंबर है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे रो नंबर है वन तो मेरा वन कॉलम है, देन अगर टू है मेरा रो नंबर तो मेरे दो कॉलम्स है, एंड सो ऑन। अब यार बात आती है कि हम यहाँ पे प्रिंट क्या कर रहे हैं। ये तो हमें पता चल गया कि रोज़ कितने कॉलम्स कितने हैं, प्रिंट क्या कर रहे हैं यहाँ पे। तो आप देखिए मेरे फर्स्ट रो में मैं वन प्रिंट कर रही हूँ, टू रो में मैं टू प्रिंट कर रही हूँ दो बारी, थ्री में मैं तीन प्रिंट कर रही हूँ तीन बारी। तो मैं बोल सकती हूँ कि जो भी मेरा रो नंबर है वो ही मैं प्रिंट कर रही हूँ इस पैटर्न में, ठीक है। तो ये इजी है, इसको आप कोड करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हमने यूज़र से एक इनपुट ले लिया एन, और अब हम लूप लगाएंगे सबसे पहले रोज़ के लिए, वो हमने देखा है कि वो चलेगा वन टू लेकर जो भी मेरे को एन गिवन है, और उसके अंदर मेरा एक लूप चलेगा कॉलम्स के लिए जो चलेगा j is equal to one to j is less than equal to I। तो जो मेरा रो नंबर है उतना मेरे पास कॉलम्स होंगे, नंबर ऑफ कॉलम्स, और यहाँ पे मैं प्रिंट कर रही हूँ आई। तो हम यहाँ पे सिंपली जो है आई प्रिंट कर रहे हैं विद सम स्पेस प्रिंट कर देते हैं, और हर एक रो का काम ख़त्म होने के बाद हम ऐड करेंगे एक लाइन ब्रेक। तो यहाँ पे अगर मैं इनपुट दूँ फाइव तो मेरे पास ये आ रहा है पैटर्न और यही चाहिए था मुझे, राइट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है फ्लॉयड्स ट्रायंगल। तो यार ये pattern this is very similar to the last question that we did. यहाँ पे जो डिफरेंस है वो ये है कि हम रो नंबर की जगह प्रिंट कर रहे हैं कुछ नंबर जो कि बढ़ता जा रहा है, राइट। यहाँ पे सबसे अगर पहले अगर मैं देखूँ कि ये मेरे को किस एन के लिए दे रखा है, तो ये मेरे को दे रखा है एन is equal to five के लिए। तो यहाँ पे फाइव मेरे पास हो गई रोज़ और मेरा जो कॉलम होगा वो चल रहा होगा from one to that row number. तो ये तो हमें समझ में आ गया लास्ट वाले क्वेश्चन में। तो यार इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक हम वेरिएबल बना लेंगे काउंट, ठीक है, जो स्टार्ट हो रहा होगा वन से, और हर बारी उसे प्रिंट करने के बाद हम एक से इंक्रीज कर देंगे, इंक्रीमेंट कर देंगे, ठीक है। तो कहाँ से कहाँ तक चलेगा ये हमें पता है, और क्या प्रिंट करना है उसके लिए हम एक वेरिएबल बना देंगे नया। तो अब कोड करते हैं इसे। कोड करने के लिए यूज़र से इनपुट लेना पड़ेगा इन, और इसके बाद हमारे दो लूप्स चलेंगे यार नेस्टेड, ठीक है। जो होगा पहला रोज़ के लिए तो वो चलेगा वन टू लेकर इन, और उसके अंदर जो हमारा कॉलम वाला लूप आएगा वो आएगा from one to less than equal to I, ठीक है। अब इसके अंदर हम प्रिंट क्या कर रहे होंगे, हम प्रिंट कर रहे होंगे एक वेरिएबल काउंट, और इसको हम साइड बाय साइड प्लस भी कर रहे होंगे, राइट, उसको इंक्रीमेंट कर रहे होंगे I mean, ठीक है। तो काउंट यहाँ पे हमें बनाया नहीं अभी वेरिएबल, तो इंट काउंट और इसको इनिशियलाइज कर देंगे हम वन से। तो ये पहले वन प्रिंट होगा, उसके बाद हमारा काउंट प्लस प्लस हो जाएगा। तो जब भी हमारा दूसरा नंबर प्रिंट होना होगा तो वो इंक्रीमेंट होने के बाद ही प्रिंट हो रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे हम स्पेस भी ऐड कर देते हैं और हर एक रो का काम खत्म होने के बाद हम कर देंगे एंडल। तो यहाँ पे मेरे को जो चाहिए था pattern n is equal to five के लिए मेरे को वही मिल रहा है, राइट। तो ये भी एक ईजी सा था, फ्लॉयड्स ट्रायंगल से बोलते हैं हम। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये है हमारा लास्ट क्वेश्चन और इसलिए हमने इसको थोड़ा सा डिफिकल्ट लिया है। This is the butterfly pattern और ये हमें गिवन है n is equal to four के लिए। तो सबसे पहले देखते हैं अगर कि ये n is equal to four से हमारे पास ये पैटर्न कैसे आएगा, मतलब कि हमारा जो रोज़ और कॉलम्स हैं इस पैटर्न में वो n पे कैसे डिपेंड कर रहे हैं। तो यार यहाँ पे हमारे पास एट रोज़ हैं और एट कॉलम्स हैं, तो मैं बोल सकती हूँ टू इंटू एन जो भी होगा उतने रोज़ एंड उतने कॉलम्स मेरे पास हैं।
अब यहाँ पे एक और चीज़ है नोटिस करने वाली कि इस लाइन के करस्पॉन्डिंग, इस लाइन के रिस्पेक्टिव मेरा जो ऊपर वाला पार्ट है और जो नीचे वाला पार्ट है वो एग्जैक्टली सेम है ना, it's like the mirror image. तो हमने अगर ऊपर वाले पार्ट के लिए कोड हमने लिख लिया तो नीचे वाले पार्ट को कोड करना इतना मुश्किल नहीं हो रहा होगा। तो अभी हम सिर्फ ऊपर वाले पार्ट को देखते हैं, नीचे वाले पार्ट को आप अभी हटा दीजिए। तो इसमें क्या हो रहा है कि यार हमारे रोज़ जो है अब एन है और कॉलम्स टू एन है। तो मैं रोज़ के लिए तो यार लिख सकती हूँ कि जो मेरा लूप चलेगा सिर्फ ऊपर वाले पार्ट के लिए वो चलेगा फ्रॉम वन टू एन। अब हर एक रो में मेरा कुछ स्टार्स हैं और उनके बीच में कुछ स्पेस है, है ना। तो मैं अगर स्टार्स की बात करूँ यार तो फर्स्ट रो में मेरे पास एक स्टार है at the starting and at the ending, दूसरे में मेरे पास दो स्टार्स हैं शुरू में और एंड में, देन थर्ड रो में मेरे पास तीन स्टार्स हैं शुरू और एंड में, एंड सो ऑन। ठीक है, तो मैं बोल सकती हूँ कि जो भी मेरा रो नंबर है उसके इक्वल मेरे पास स्टार्स आ रहे होंगे in the starting and the ending of that row. ठीक है, तो मैं मेरे जो स्टार्स आ रहे होंगे वो कितने होंगे, वो इक्वल होंगे मेरे रो नंबर के। अब अगर मैं इसके बीच में जो स्पेसिंग होगी उसके बारे में बात करूं तो यार यहाँ पे आप फर्स्ट रो में नोटिस कीजिए कि मेरे पास सिक्स स्पेसेस हैं, देन मेरे पास फोर स्पेसेस हैं, then two and then zero. ठीक है, तो मैं सिक्स को अब रो नंबर और मेरा जो एन गिवन है उसके टर्म्स में कैसे लिख सकती हूँ। मैं लिख सकती हूँ इसको कि ये two into N minus two into जो भी मेरा रो नंबर है उसके इक्वल होगा, है ना, क्योंकि पहला जो है मेरा रो नंबर है वन, तो टू इंटू एन हुआ eight minus two into one two, ठीक है, तो वो आ गया सिक्स। अब सिमिलरली नेक्स्ट रो में मेरा रो नंबर टू हो जाएगा, तो two into N eight minus two into two four, तो वो मेरा आ जाएगा फोर। ठीक है, तो फोर स्पेसेस है मेरी, एंड सिमिलरली आगे भी मेरे पास स्पेसेस ऐसी फॉर्मूले से आ जाएंगी। ठीक है, तो स्पेस के लिए मैं लिख दूंगी कि मेरी हर रो में मेरे को स्पेस चाहिए equal to two into N minus two into जो भी मेरा रो नंबर है। अब इससे क्या होगा कि हमारा जो ऊपर वाला पैटर्न है वो प्रिंट हो जाएगा इस कोड से। अब अगर मैं नीचे वाले पैटर्न के बारे में बात करूँ तो उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा यार, जो ऊपर वाला पार्ट है उसी को मैं दोबारा उसी कोड को यूज़ कर रही होंगी। यहाँ पे एक चेंज जो मेरे को करना पड़ रहा होगा वो ये कि जैसे यहाँ पे मेरा जो स्पेसेस हैं वो नीचे आते हुए कम हो रही है, है ना, और जो नीचे वाला पार्ट है उसमें स्पेसेस नीचे आते हुए बढ़ रही है। तो मेरा जो आई है वो जैसे ऊपर वाले केस में बढ़ रहा था वन टू थ्री फोर हो रहा था, यहाँ पे मैं क्या करूँगी आई को रिवर्सली चला दूंगी, मतलब कि वन टू एन की जगह एन टू वन चला दूंगी। ठीक है, तो मेरा जो इस केस में नीचे वाले पार्ट के लिए रोज़ होगा वो चलेगा एन टू वन, और बाकी जो चीज़ें हैं कि हमें स्टार्स कितने प्रिंट करने हैं और स्पेस कहाँ कितनी प्रिंट करनी है, कहाँ प्रिंट करनी है, वो चीज़ हमारी सेम रहेगी यहाँ पे। ठीक है, तो अब इसको हम कोड करते हैं। तो सबसे पहले हमने यूज़र से इनपुट ले लिया एन, उसके बाद हमारा लूप आएगा जो अभी मैं सिर्फ ऊपर वाले पार्ट के लिए लिख रही हूँ। ठीक है, तो ये वन आई चलेगा यहाँ पे one to less than equal to N.
और इसके अंदर हमारा जो कॉलम्स के लिए आएगा वो चलेगा j is equal to, सबसे पहले हम स्टार्स प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है, जो स्टार्टिंग में आ रहे हैं, तो वो कितने प्रिंट हो रहे हैं यार, हमने मैंने बताया था अभी, वो प्रिंट हो रहे हैं equal to the row number that is I. तो इतने मेरे पास स्टार्स मैं पहले प्रिंट कर दूंगी। अब ये स्टार्स प्रिंट होगा शुरू वाले, अब मेरे को स्पेस प्रिंट करने हैं, तो इंट स्पेस में एक वेरिएबल बना देती हूँ, ठीक है, जो कि इक्वल होगा two into N minus two into जो मेरा रो नंबर है आई। तो अब इतना स्पेस जो है int j is equal to one to j is less than equal to space एक लूप चलेगा और इस लूप में मैं प्रिंट कर रही होंगी स्पेसेस। इस लूप के बाद मेरे को जो फर्स्टली मैंने अपने स्टार्स प्रिंट करे थे वही मेरे को एंड में भी प्रिंट करना है, ठीक है। तो मैंने सेम कोड दोबारा यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे एक रो ख़त्म होने के बाद हम लाइन ब्रेक ऐड कर देंगे और इससे क्या होगा, जो मेरा ऊपर वाला पार्ट है मेरे पैटर्न का वो प्रिंट हो जाएगा। अब जो नीचे वाला पार्ट है उसके लिए मैंने आपको बताया कि हमें क्या करना होगा। मैं सेम उसको दोबारा कॉपी पेस्ट कर दूंगी और फिर यहाँ पे i is equal to one to n की जगह वो चलेगा n to more than equal to one, right. और यहाँ पे आई प्लस प्लस की जगह आई माइनस माइनस हो जाएगा। तो बाकी सारा जो कोड है हमारा वो सेम रहेगा और इसको हम प्रिंट करके भी देख सकते हैं कि वही चीज़ आ रही होगी। सपोज़ मैं यहाँ पे फोर दे रही हूँ, जो कि हमने देखा था एग्जाम्पल फोर के लिए देख रखा था, राइट। तो this is the pattern that I am getting and this is what I wanted, ठीक है। तो ये हमारा हो गया लास्ट Pattern Question. बाकी और भी क्वेश्चंस हम पीडीएफ में ऐड कर देंगे, तो वो आप प्रैक्टिस कीजिएगा ज़रूर। And I will see you in the next video. Bye.